जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, अपने घर की चौखट पर ये आठ चीज़ लाल कपड़े में बांध देना माता काली भगवान का वास आपके घर में होने लगेगा। जी हाँ दोस्तों, अगर आप लोग चाहते हैं कि आपके घर में उस देवी देवता का वास हो जिसकी आप पूजा पाठ कर रहे हैं, जिसकी मान्यता कर रहे हैं। अब यहाँ पे जितने भी काली माँ के भक्त हैं जो इस वीडियो को देख रहे हैं, ये वीडियो उन भक्तों के लिए भी है। और अगर जो जो भक्त अन्य देवी देवता का पूजन करते हैं, भगवान का पूजन करते हैं, ये वीडियो उन लोगों के लिए भी है। अधिकतर करके लोग पूजा पाठ तो करना शुरू कर देते हैं देवी देवता भगवान की, लेकिन ये नहीं पता होता उनको कि हमारे घर में किसी देवी देवता का वास है भी या नहीं भी है, मतलब हमारे घर में नेगेटिव चीज़ तो नहीं है। तो हर तरह से आपको इस चीज़ के बारे में नहीं पता लग पाता कि आपके घर में माँ काली का वास है, भगवान का वास है या फिर किसी और देवी देवता का वास है। तो देखिए, कुछ लोग ये गलतियाँ करते हैं, पूजा पाठ बहुत करते हैं, मंत्र जाप बहुत करते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन ये एक काम नहीं करते। और ये एक काम सभी भक्तों को करना चाहिए, जितने भी काली माता के हैं, जितने अन्य देवी देवता भगवान के भक्त हैं, उन सभी भक्तों को इस कार्य को करना चाहिए। इस कार्य को करने से ही आपके घर में देवी देवता कदम रखते हैं, भगवान कदम रखते हैं। जब तक आप इस कार्य को नहीं करोगे तब तक आपको आपकी पूजा पाठ का फल नहीं मिलेगा, ना ही आपके घर में किसी भी देवी देवता भगवान का वास होगा। तो देखिए, अगर आपके घर में नेगेटिव शक्तियाँ भी है, जैसे किसी व्यक्ति के ऊपर हो या आपके घर में किसी ने करवा रखी है, जैसे कुछ भी है, जब तक आप इस काम को नहीं करोगे तब तक आपके घर में से नेगेटिविटी नहीं हटती है। मतलब जब ये काम करोगे तो देवी देवता का, भगवान का आपके घर में वास होगा, और जहाँ भगवान का वास होता है वहाँ कोई भी नेगेटिव शक्ति नहीं भटकती है। तो आज मैं आपको एक छोटा सा कार्य बताने जा रही हूँ। जितने भी लोग हैं ये वीडियो देख रहे हैं उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी ये कार्य है। जो पूजा पाठ की शुरुआत करते हैं उन लोगों को भी पहले करना चाहिए, और जो पूजा पाठ करते करते जिनको काफ़ी समय हो गया है उन लोगों को भी इस एक कार्य को जल्दी से कर लेना चाहिए। अभी आपको क्या करना है, वीडियो को लास्ट तक देखना है। अगर आप इसे लास्ट तक देखते हैं तभी आपकी समझ में आएगा। अगर आप इस वीडियो को आधी अधूरी देखते हैं तो आपकी समझ में कुछ भी नहीं आने वाला है। तो देखिए, आपको क्या आठ चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी इस कार्य को करने के लिए, और आठ चीज़ें क्या-क्या हैं वो भी मैं आपको बता देती हूँ। पर बताने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो जल्दी से चैनल को subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, ताकि जो भी न्यू वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुँचे। तो आठ चीज़ों की ज़रूरत मैं आप लोगों को क्या क्या लेना है, जैसे पहली चीज़ में आपको काली मिर्च लेनी है, ठीक है, कितनी, पाँच काली मिर्च आपको ले लेनी है, जो मसालों में होती है गोल गोल काली काली मिर्च आपको पाँच ले लेनी है। दूसरी चीज़ में आपको एक फिटकरी का टुकड़ा ले लेना है छोटा सा, ठीक है। तीसरी चीज़ में आपको एक हरी इलायची ले लेनी है। और चौथी चीज़ में आप लोगों को तुलसी के या उसके हरी इलायची के बीज ले लेने हैं, ठीक है। तुलसी, हरी इलायची, इन दोनों में से किसी भी चीज़ के आपको बीज लेने हैं। अगर तुलसी के बीज लोगे तो भी कार्य सही रहेगा, अगर आप हरी इलायची के बीज लोगे तो भी कार्य आपका सफल रहेगा, ठीक है। इन दोनों में से जो भी आपको मिले वो ले लेना। और पांचवी चीज़ में आप लोगों को क्या लेना है, पांचवी चीज़ में आपको तीन कौड़ी ले लेनी है, ठीक है। और छठवीं चीज़ में आपको पांच कपूर ले लेने हैं। और सातवीं चीज़ में आप लोगों को एक दस रुपये का सिक्का लेना है, ठीक है, दस का सिक्का और एक एक रुपये का सिक्का, ठीक है, ग्यारह रुपये आपको ले लेने हैं। और आठवीं चीज़ में आप लोगों को एक लेनी है साबुत सुपारी, ठीक है जी। बस ये आठ चीज़ें हैं जो जो मैंने अभी आपको बता दी हैं वीडियो में, इन्हीं का आपको इस्तेमाल करना है और ज़्यादा कुछ नहीं करना है। सिर्फ एक बार आपको ये कार्य करना है, चाहे आप इसे अभी कर लो, चाहे आप इसे बाद में कर लो, कभी भी कर लो, बस करना आपको एक बार ही है। एक बार समझ लीजिए आपने इस कार्य को कर लिया तो आप यकीन मानो या मत मानो, आपको जब अपनी आँखों से खुद दिखेगा कि आपके घर में साक्षात भगवान देवी देवता का वास है, तब आपको अपनी आँखों से खुद दिख जाएगा। मुझे ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है और मैं आपको बस कार्य बता रही हूँ कैसे कैसे आपको करना है। इस चीज़ के बारे में मुझे खुद नहीं पता था, लेकिन जब मैंने पूजा पाठ की शुरुआत की थी, करते करते मुझे कम से कम दो से ढाई महीने हुए थे, तब जाके मुझे माता ने सवारी किसी के ऊपर आके बताया था, तब मुझे पता चला था। तब मैंने इस कार्य को करा, मेरे घर की सारी की सारी नेगेटिविटी भग गई और पॉजिटिविटी हमेशा आज भी मेरे घर में विराजमान है, यानी देवी देवता भगवान की शक्ति। तो अब आपको करना क्या है, इन सब चीज़ों को आप लोगों को ले लेना है और ये आपको कहीं भी दुकान पे मिल जाएगी। इनमें से कुछ चीज़ आपके घर में भी होगी, उसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी आपको क्या करना है, लाल कपड़ा लेना है, ठीक है। लाल कपड़ा आप इतना लें कि जितना आपका ये सारा सामान उसके अंदर आ जाए, ठीक है, इतना आपको लाल कपड़ा ले लेना है। और लाल कपड़ा आपको प्लेन लेना है और पवित्र लेना है, नया लेना है, यूज़ करा हुआ नहीं लेना, ठीक है। अब आपको करना क्या है, जब आप ये सारी चीज़ें लाल कपड़ों में डाल दोगे, उसके बाद आप लोगों को ये सब चीज़ें डालने के बाद माँ काली का ध्यान करना है, मतलब उस देवी देवता का, भगवान का ध्यान करना है जिसकी आप पूजा पाठ करते हैं, जिसकी मान्यता करते हैं, ठीक है। उसका ध्यान करते हुए आपको एक मंत्र बोलना है जो मैं बता रही हूँ, ध्यान से सुने। इस मंत्र को आपको तीन बार बोलना है और तीन बार आपको इस पोटरी में ये सब सामान जब आप लाल कपड़े में रख लेंगे तो इसको पोटरी बना के ये मंत्र तीन बार बोल के तीन फूक इसमें पोटरी में लाल कपड़े में मार देना। मारने के बाद सीधा आप इसे अपने घर की चौखट पे बांध देना काले धागे से, ठीक है। ये कार्य आपको ज़रूर करना है। जितने भी अन्य देवी देवता के भगवान के भक्त हैं, ये कार्य उन्हीं लोगों के लिए है और जब तक वो ये कार्य नहीं करेंगे तब तक उनके घर में कोई भी देवी देवता वास नहीं कर सकता। हमेशा चाहे वो कितनी भी पूजा पाठ क्यों ना कर ले, जब तक ये कार्य नहीं करेंगे तब तक उनको पूजा पाठ का फल भी नहीं मिलता, ठीक है। अब आपको क्या करना है, मंत्र जो बता रही हूँ ध्यान से सुने। ओम श्रीन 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 फट स्वाहा, ठीक है। ये मंत्र आपको तीन बार बोल के फूक मार के आपको इसे तुरंत ही अपने घर की जो मेन चौखट है, जो आपका मेन गेट है, मेन दरवाज़ा जहाँ से लोग आते हैं, जहाँ से आप लोग बाहर जाते हैं, उसी चौखट पे आप लोगों को इसे बांध देना है काले धागे से, ठीक है। ये कार्य जल्द से जल्द कर लो। उसके बाद आप देख लो कि हर दिन आपको आपके घर में खुद पॉजिटिव लगे करेगा। जैसे कुछ लोगों को घर में ऐसे लगता है जैसे घुटन सी महसूस हो रही हो, डर लगता हो, तो ये सब चीज़ें आपकी हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी और आपके घर में स्वयं माँ काली भगवान देवी देवता का वास रहेगा। तो चलिए भक्तों, मैंने आपको अच्छे से समझा दिया। अगर आपको कुछ पूछना है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब हम आपसे फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव, माता काली बाबा भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामना पूरी करें, खुश रहें आप और आप लोगों का परिवार।